सो ये गाइस, कैसे आप सब लोग? I hope कैसे लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस, मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल डिजिटल मंजीत। सो आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम करने वाले हैं background चेंज इस सब्जेक्ट का, और इस सब्जेक्ट को जो है हम इस background के ऊपर लेके जाने वाले हैं जो कि हमारा एक रोड है। और दोनों की कलर थीम अगर आप देखें, दोनों की कलर थीम बिल्कुल डिफरेंट है। ये एक डे लाइट के अंदर खींची गई इमेज है और ये एक इवनिंग की इमेज है। सो दोनों को मैच कराना थोड़ा सा डिफिकल्ट ज़रूर होगा, लेकिन हम जानबूझ के एक डिफिकल्ट पार्ट को ज़रूर कवर अप करने जा रहे हैं, क्योंकि कई बार होता है हमारी इमेजेस इतनी ज़्यादा डिफिकल्ट होती हैं कि हमारी दोनों की थीम्स ही मैच नहीं हो रही होती, इसीलिए हमने जो है इस टाइप की इमेजेस चूज़ की हैं। सो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो अपने सब्जेक्ट को जो है सेलेक्ट कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर सीधा चलता हूँ अपने मैजिक वॉन्ड के ऊपर, सेलेक्ट सब्जेक्ट कर लेते हैं, राइट। तो ये सेलेक्ट सब्जेक्ट हो चुका है और यहाँ पे सीधा करेंगे मास्क पे क्लिक, तो अपना ये जो है मास्क आउट हो चुका है, ठीक है। मैं कंट्रोल जे कर लेता हूँ, एक कॉपी अलग से बना के इसकी स्मार्ट ऑब्जेक्ट बना लूँगा, सो that अपने को इसमें कुछ भी चेंजेस करने हो आप later on we can do that, ठीक है। अब सीधे इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर फिक्स करना थोड़ा सा मुश्किल होगा because दोनों का पर्सपेक्टिव भी सेम होना चाहिए, because ये जो पीछे वाली इमेज है ये काफ़ी वाइड एंगल से ली गई है और ये जो हमारी ये वाली इमेज है ये काफ़ी मैक्रो लेंस से ली गई है। सो that's why अपने को इसको भी थोड़ा सा और बड़ा करना पड़ेगा, सो that इस टाइप से लगे कि ये सेलेक्ट जो हमारा सब्जेक्ट है ये बहुत करीब खड़ा है हमारे कैमरे के, सो that इसकी जो आ, हमारा जो लेंस डिस्टॉर्शन वगैरह है वो सब सेम हो जाए, ठीक है। अब यहाँ लग रहा है सही। अच्छा, अब यहाँ पर सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि आपका background कैसा लगे। आपके background को जो है आपको सबसे पहले वो करना पड़ेगा कि अगर आप यहाँ पे देखें हमारे पास में जो चीज़ें हैं ये ब्लर हो रही हैं, वेयर एंड this thing मैं अगर दूर तक का भी देखूँ दोनों में कहीं पर भी अपने को ब्लर नहीं देखने को मिल रहा है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये वाली जो चीज़ है ये एक मैक्रो लेंस से ही ली गई है, because macro lens से जब भी आप कोई इमेजेस लेते हो तो उसमें क्या होता है हमारी मेन सब्जेक्ट जो है एकदम परफेक्ट फोकस में रहता है, बाकी जितना भी चीज़ है वो आउट ऑफ फोकस चला जाता है, यानी कि ब्लर हो जाता है। इन that case अब यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर हमारे पास में एक वाइड एंगल लेंस से ली गई है, और वाइड एंगल लेंस क्या करता है ये सारी की सारी चीज़ों को इन फोकस रखता है, राइट। सो यहाँ पे अगर आप दूर की भी डिटेल्स देखें वो सारी की सारी फोकस में है, सारी के सबके पास में डिटेल है, कुछ भी ब्लर नहीं चीज़ें हो रही, राइट। सो यहाँ पर थोड़ा सा अपने को मैनेज करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आप दो तरीके यूज़ कर सकते हो, इधर जो background है आपको एज it is छोड़ दीजिए, इधर आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं सिंपली आप इसको जो है बता सकते हो कि भाई अपने को पीछे का कितना ब्लर चाहिए, ठीक है, उतना अपन ब्लर कर सकते हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको जो है थीम मैच करानी है दोनों की। अगर आप थीम देखें तो थीम बिल्कुल ही मैच नहीं हो रही, पीछे वाले की इवनिंग है और आगे वाले की हमारे डे लाइट चल रहा है, राइट। तो पहले तो अपन क्या करना है, मैं इसको पूरा जो है आराम से जो इवनिंग वाली चीज़ होती है वैसी वाली में लेके जाना चाह रहा हूँ। So that's why I am using adjustment layer called colour balance.
अच्छा, पहले तो कलर बैलेंस से जाने से पहले अगर आप ध्यान से देखें हमारे पास में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पर हमारे पास में सीधे यहाँ पे इसके हैंड के ऊपर भी और इसकी बॉडी के ऊपर भी कई जगह पर ऐसे फ्रिंजेस हैं जहाँ पर वही सेम जो ग्रीन कलर यहाँ पे पीछे था वो वाला कलर यहाँ पे देखने को मिल रहा है, राइट। तो ऐसी कंडीशन में क्या कर सकते हो, अब यहाँ पर देखिए अगर हमारा इसका जो पीछे वाली जो इमेज है, पहले तो आपको ये देखना है कि बैकग्राउंड इमेज के ऊपर ऐसी कोई भी ऐसा कोई लाइट का सोर्स नहीं है जो इससे अपोजिट हो। Let's say अगर मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि हमारा सन पीछे के साइड में है और इस इमेज के अंदर सन यहाँ पर है, तो दोनों का सन अलग है, तो इसका मतलब ये मैच नहीं हो सकता, कुछ भी कर लो, ठीक है। आपको मैच कराने के लिए दोनों का जो लाइटिंग है वो परफेक्ट होनी चाहिए। इसलिए अगर आप देखें हमारे पीछे वाली इमेज के अंदर कहीं पे भी कोई लाइट का सोर्स दिख नहीं रहा है, whereas in this thing light का सोर्स है, और यहाँ पर भी अगर अपन देखें तो लाइट का सोर्स बिल्कुल उसकी तरफ से आ रहा है, ठीक है। तो विच मीन्स इट्स फाइन, ठीक है, चलेगा इतना। ओके, अब यहाँ पे क्या करते हैं, सिंपली एक चीज़ करते हैं। सबसे पहले तो अपन यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो ग्रीन वाला पार्ट है तो पहले इस कलर बैलेंस को डिलीट करते हैं और एक पहले कर्व्स लेयर, लेयर बनाते हैं। कर्व्स मैंने आपको बता रखा है, इसको अगर आपने मास्टर कर लिया तो आप कुछ भी कर सकते हो, किसी भी टाइप की आपको कॉम्पोजिशन रेडी करना आप सिर्फ कर्व्स के साथ में कर सकते हो without using any other adjustment layer, right, because ये बहुत तगड़ी चीज़ है। हाँ, लेकिन सिर्फ ब्राइटनेस, कलर थीम वगैरह इन सब में है, राइट। बाकी अगर आपको कोई अलग से इफेक्ट्स वगैरह डालने हैं उसके लिए आपको चाहिए रहेंगी, ठीक है। अच्छा, आ, तो सबसे पहले अपन चलते हैं आ, हमारे पास में जो ये ग्रीनिश जो टिंट आ रहा है, तो सबसे पहले तो इसको मैं जो है एक मजेंटाइश टिंट बना देता हूँ। क्यों? क्योंकि अगर आप देखिए पीछे का हमारा जो टिंट है, अच्छा मैं इसको पहले क्लिपिंग मास्क कर लूँ सो that अपने पास में कुछ इस टाइप का इफेक्ट देखने को मिले। सो अगर आप देखें यहाँ पे अब जो है हमारे पास मजेंटा थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है, यहाँ पर ये अराउंड सही लग रहा है। अच्छा मैं कहाँ देख रहा हूँ, मैं यहाँ पर भी देख रहा हूँ और मैं इस तरफ में भी देख रहा हूँ। हमारे नेविगेटर, हमेशा याद रखिए कॉम्पोजिशन बनाते वक्त आपका नेविगेटर ओपन होना चाहिए। क्यों? Let's say assume करें हम हमारे पास में अभी हमारे पास में इतना सा जूम है, लेकिन पूरा कॉम्पोजिशन कैसा सही दिख रहा है, और अगर एक कॉम्पोजिशन एक इमेज देखे इतनी छोटी पे तो क्या वो सही लग रही है कि नहीं, ये सब देखना आपको ज़रूरी है, इसलिए अपन यहाँ पे नेविगेटर ओपन करके रखते हैं, ठीक है। ग्रीन ग्रीन को थोड़ा सा कम करेंगे, लुकिंग नाइस। तो अगर अपन बिफोर आफ्टर देखें तो एक हल्का सा जो ग्रीन टिंट है वो यहाँ से गायब हो चुका है, which means अब ये थोड़ा सा अगर मैच कराना चाहे मैच हो रही है, ठीक है। यहाँ से थोड़ा सा ग्रीन अपने को कम करना पड़ेगा। अच्छा अब यहाँ पर जैसे अब यहाँ पर देखिए हेयर्स के अंदर भी काफ़ी सारा ग्रीन है, तो यहाँ पर हम एक चीज़ करते हैं, यहाँ पर एक नई लेयर बनाते हैं और इसको क्रिएट क्लिपिंग मास्क में लेके चलते हैं। फिर यहाँ पे लेंगे सीधा अपन क्लोन स्टैम्प टूल, राइट, और यहाँ पर से ऑल्ट के साथ में यहाँ पे अपन ने किया पिकअप और यहाँ पर जा करके अपन डाल देंगे। सो इससे क्या होगा, अपने जो हेयर्स है वो जस्ट कॉपी पेस्ट हो रहे हैं, लेकिन साथ में आपके पास में जो है पूरा का पूरा जो ग्रीन कलर है वो वहाँ से रिमूव होता जा रहा है।
राइट। पास पास में से लीजिएगा, दूर ज़्यादा दूर ना जाइएगा तो ही आपका एक इफेक्ट अच्छा क्रिएट होगा। अब यहाँ पर भी बनाने तो है तो एक्चुअली में वो हेयर्स ही, तो मैं यहीं से लेने वाला हूँ अपना सैंपल, बिकॉज यहाँ पर इतने कोई ज़्यादा हेयर्स है नहीं जहाँ से अपन सैंपल ले पाएँ। यहाँ थोड़ा ज़्यादा हो रहा है तो अपन थोड़ा सा एक वाइटिश काइंड ऑफ ले लेते हैं। No, this will not work. Okay, तो अपन एक काम करते हैं, यहाँ के लिए अपन एक चीज़ करेंगे, इसको एज इट इज़ छोड़ दो, एक और बनाते हैं हू सेचुरेशन लेयर, इसके अंदर सेचुरेशन ज़ीरो कर देंगे और ब्राइटनेस के साथ में थोड़ा सा प्ले कर लेते हैं। ब्राइटनेस को अपन हल्का सा और डार्क में ले चलते हैं अराउंड दिस, और इसका मास्क को कर लेंगे कंट्रोल आई, राइट। सीधा चलते हैं ब्रश के ऊपर, ब्रश को कर लेते हैं छोटा, हार्डनेस कर लेते हैं ज़ीरो और वाइट सेलेक्ट करके अपन जहाँ पर भी आपको ऐसा दिख रहा है वहाँ पे अपन डाल सकते हैं, राइट। बेसिकली मैंने यहाँ पे कुछ नहीं किया, जो इसकी सैचुरेशन थी वो कम हो गई है, तो which means है वो वहाँ पे ग्रीन ही, लेकिन वहाँ पर अपने अभी जो कि सैचुरेशन अगर ज़ीरो जाती है तो ग्रीन का ब्लैक हो जाता है, तो ब्लैक कर दिया अपन ने, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर भी कुछ चीज़ें हैं तो इसको मास्क आउट कर लेते हैं, इसको जाते हैं मास्क पे सेलेक्ट करते हैं, ब्लैक कलर सेलेक्ट कर लेंगे अपन यहाँ पर, और ब्लैक से इसको जो है यहाँ से रिमूव कर देते हैं, sorry, around this looking nice. So ये लग रहा है बिल्कुल सही, परफेक्ट। अब अगर अपन बिफोर आफ्टर देखें जो अभी अपन ने किया चीज़, तो ये देखिए हेयर्स काफ़ी अच्छे हो गए अब, और हमारे पास में ये जो चीज़ थी जो हमारे पास में यहाँ पे बियर्ड के आसपास में थी वो भी सही हो रही है, ठीक है, नाइस। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं, फिर अपन नेक्स्ट, अब अगर, अगर आगे बढ़े तो यहाँ पर अपने को जो है नेक्स्ट थीम अपने को मैच करानी है। पीछे अपने पास में background में कैसी टिंट है, येलो टिंट, तो अपन यहाँ यहाँ पर भी येलो टिंट ले आते हैं। और कैसे लेके आनी है येलो टिंट, कुछ नहीं करना, एक कलर बैलेंस लेयर बनाते हैं, उसको येलो में लेके चलते हैं, और बट एक सेकेंड, हाँ थोड़ा सा येलोइश में लेके चलेंगे। सी येलोइश काफ़ी सही लग रहा है, और रेडिश में हल्का सा, बिकॉज हल्का सा उसमें रेडिश भी है, सो रेडिश एंड येलोइश। ना अब अगर आप यहाँ पर देखें तो भी अपन ने जितना चीज़ें मैच की हैं उसके हिसाब से काफ़ी हद तक ये मैच होने लग गया है, है ना। सो, यहाँ तक अगर हो गया है तो उसके बाद में अपन चेक करेंगे कॉन्ट्रास्ट। कई बार आपकी इमेजेस जो आप सेलेक्ट कर लेते हो background के लिए, वो आपकी इमेज के साथ में कॉन्ट्रास्ट मैच नहीं कर रही होती। कैसे, अब कॉन्ट्रास्ट कैसे मैच कराते हैं भाई, ये कैसे पता चलेगा कि कॉन्ट्रास्ट मैच हो रहा है कि नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमारा इसका और पीछे वाले का सिंपली आपको करना कुछ नहीं है, एक कलर विंडो ओपन करनी है। इसका जो भी आपको डार्केस्ट, जो पीछे background उसका डार्केस्ट पॉइंट आपको सेलेक्ट करना है, उसका क्या आप, आपके पास में ब्राइटनेस लेवल आ रहा है टू, और आपकी जो मेन इमेज जो आपके है वो उसका सेलेक्ट कर लो, उसका कितना आ रहा है वन।
राइट, बिल्कुल मैच कर रहे हैं, मतलब बहुत। अगर आपका ऐसे टेन तक की हो गया ना, एक अगर ब्राइटनेस वन पे आ रहा है और एक ब्राइटनेस टेन पे भी आ रहा है तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, उतना कोई पता नहीं चलेगा, है ना। और सेम विद वाइट, अगर अपन देखें वाइट अपन ने यहाँ पर देखा तो इसकी आ रहा है आपका दैट्स सेवेंटी सेवन, और अगर अपन इसका देखें दैट्स नाइन्टी सेवन, और अगर अपन देखें तो बेसिकली प्रेफर हो जा रहा है, इतना तो चलेगा, राइट। सो ये कॉन्ट्रास्ट पता करने का है, क्योंकि कई बार क्या होता है हमारे पास में कुछ इस टाइप की इमेजेस मिल जाती है जिसके अंदर कॉन्ट्रास्ट के नाम पर बहुत कम होती है चीज़ें, राइट। जस्ट अ सेकेंड, मैं लाइक अगर आपको दिखाऊं तो कॉन्ट्रास्ट के नाम पर उनके पास में क्या होता है, सॉलिड कलर बना लेता हूँ वाइट, ओपेसिटी कर लेता हूँ लो, ऐसी इमेजेस सेलेक्ट कर लेते हो। अब इसमें देखिए आगे वाली में तो कॉन्ट्रास्ट फुल भर भर के है और पीछे वाली इमेज के अंदर कॉन्ट्रास्ट ही नहीं है। और ऐसी इमेजेस के साथ में जब आप करते हो तो फिर उसके अंदर पहले आपको क्या करना पड़ेगा, कॉन्ट्रास्ट बढ़ाना पड़ेगा। उसके बाद अब कॉन्ट्रास्ट कैसे बढ़ाना है, कुछ नहीं, ब्राइटनेस लेवल में जाओ, कॉन्ट्रास्ट इंक्रीज कर दो, कितना चाहिए, कितना सही लग रहा है आपकी इमेज के हिसाब से वो रख सकते हो। फिर भी अगर अब बात ना बने तो सीधा लेके चलो इसको कैमरा रॉ फिल्टर के अंदर, वहाँ पर बेसिक के अंदर डी हेज को कर दो कम, सॉरी डी हेज बढ़ा दो, तो उससे क्या होगा, आपकी जो ये कॉन्ट्रास्ट है ऑटोमेटिकली सही हो जाएगी। और ये जो है सिंपली आप यहाँ पे कर सकते हो। अगर कैमरा रॉ फिल्टर के बारे में जानना है तो आप जाके जान सकते हैं, मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बना रखी है, तो आप उसको जाके भी विजिट कर सकते हैं। ओके ओके ये कलर बैलेंस वाली जो लेयर है हल्की सी इसकी थोड़ी सी ज़्यादा लग रही है, now it's looking nice, so that अपना टेक्सचर भी मेंटेन रहे, राइट, टेक्सचर ज़रा इधर उधर ना जाए। यहाँ से लग रहा है, राइट, अब लग रहा है बिल्कुल सही यहाँ पर। और अब पीछे background, अब आपके ऊपर प्रेफर करता है कि आपको अब इसको जो है आ, पीछे background जो ब्लर करना है कि नहीं करना, that's totally up to you, but in my case I am doing that. तो मैं कंट्रोल जे कर रहा हूँ, कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर रहा हूँ, then I am going to filter, blur, Gaussian blur, not that much blur. अब क्योंकि एक वाइड एंगल से ली हुई इमेज है तो पीछे का background बहुत हल्का सा ब्लर करेंगे अपन, कोई ज़्यादा ब्लर नहीं करेंगे अपन, सो that अपने को बस ऐसा लगे कि अपना सल, सल, क्योंकि जो अपना सब्जेक्ट है वो मेन फोकस में है और बाकी जो आउट ऑफ फोकस जा, जा चुका है, इसलिए अपन एक हल्का सा ब्लर जो है यहाँ पे देंगे, ठीक है। अब उसके बाद कुछ नहीं करना, अब अपन ने ये बना दिया है, अब इसको कर देंगे मास्क, मास्क में जाके कर देंगे कंट्रोल आई। जैसे ही आप ये कंट्रोल आई करोगे तब उसके बाद में आपको करना क्या है, आपको जाना है ग्रेडियंट टूल पे, फिर आपको यहाँ पे जाना है सीधा, यहाँ पे अगर आप जाएँ इसके प्रीसेट के अंदर तो प्रीसेट आपको सेलेक्ट करना है सबसे पहला वाला जो ब्लैक एंड वाइट होता है। अच्छा, आपके अगर पहला वाला ब्लैक एंड वाइट नहीं आ रहा तो आप कहीं पर भी देख सकते हैं, कहीं ना कहीं आपके पास में या तो फर्स्ट पे होता है या तो आपका थर्ड नंबर पे मिल जाएगा आपको ब्लैक एंड वाइट। ये हमेशा सबके पास होता है, तो ब्लैक एंड वाइट सेलेक्ट करना है, देन क्लिक करना है ओके। अच्छा, Now it's looking nice. और अब इसके बाद में आपको सेलेक्ट करना है इसका ग्रेडियंट का टाइप, that's radial. Radial जब आप सेलेक्ट करोगे तब आपको जो है ब्लैक से वाइट लेके जाना है। तो आप चेक करें कैसा इफेक्ट आ रहा है। अब यहाँ पर देखिए हमारे पास में इफेक्ट आ रहा है कि यहाँ पर आपके पास में कोई ब्लर नहीं है, और अगर दूर जाके देखें, सॉरी, और यहाँ पे देखें तो ब्लर है। तो यहाँ पर आपको ऐसा नहीं करना, मैं इसको कंट्रोल जेड कर लेता हूँ। वापस से ग्रेडियंट टूल के अंदर ही जाना है, बस आपको ये रिवर्स वाला टिक ऑन कर देना है। अगर नहीं है रिवर्स वाला टिक, मतलब पहले से लगा हुआ है तो इसको ऑफ कर दो, जो भी है इसको जस्ट अपोजिट कर दीजिएगा। अगर लगा हुआ है तो हटा दीजिएगा, अगर हटा हुआ है तो लगा दीजिएगा। इससे क्या हो रहा है देखिए, यहाँ पे अपोजिट हो रहे हैं कलर्स, बस अपने को वही करना है, ठीक है। तो अपने को वाइट सेंटर में रख के ब्लैक आउटसाइड में लेके जाना है। तो अगर आप देखें तो हमारे पास में ये कुछ इस टाइप का इफेक्ट देखने को मिल रहा है, जिसके अंदर हमारे पास में पीछे का background ब्लर हो रहा है और जो पास वाले एरियाज है वो ब्लर नहीं हो रहे हैं। और एक्चुअली हमेशा जब भी अपन इमेजेस क्लिक करते हैं ऐसा ही होता है, सो that's fine, ठीक है। अब इसी को सेलेक्ट करते हैं और कुछ एरियाज ऐसे हैं जिनको मैं इंटेंशनली ब्लर करना चाह रहा हूँ, सॉरी कंट्रोल जेड करता हूँ, लाइक these areas, in areas को ब्लर ही रखेंगे तो बढ़िया लगेगा, राइट। और जितना बड़ा रख के आप चलाएंगे ब्रश को उतना ज़्यादा आपके पास में एक अच्छा इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। कंट्रोल जीरो करता हूँ। सो अगर आप देखें हमारे पास में काफ़ी अच्छा इफेक्ट देखने को मिल रहा है बिफोर आफ्टर अगर अपन देखें। सो ये था हमारा बिफोर, जिसके अंदर आपको बिल्कुल साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पर कुछ भी चीज़ मैच नहीं हो रही। लेकिन जब आप इसको ऑन कर देते हैं सारी लेयर्स को, जितनी भी अपन ने एडजस्टमेंट लेयर्स बनाई है, इट्स परफेक्टली मैचिंग, राइट। अच्छा, अब इसके बाद में एक लास्ट स्टेप बचता है, दैट इज कंट्रोल जी। सारी लेयर को सेलेक्ट करो, कंट्रोल जी करो, कंट्रोल जे कर दो। इससे क्या होगा, कंट्रोल जे से डुप्लीकेट हो गया। देन इसको बना दो एक स्मार्ट ऑब्जेक्ट। जैसे ही आप इसको स्मार्ट ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो आपके पास में एक स्मार्ट ऑब्जेक्ट लेयर जो है क्रिएट हो जाएगी, यानी कि एक सिंगल इमेज। और फिर आपको उसको लेके जाना है सीधा फिल्टर, कैमरा रॉ फिल्टर। किसी भी इमेज को कॉम्पोजिशन करने के बाद आपके पास में एंड स्टेप आता है जो आपका कैमरा रॉ फिल्टर, ठीक है। इसको बिल्कुल इग्नोर कीजिएगा, जो मेन आपकी इमेज है बस उसको जो है कीजिएगा। तो इसको मैं टेम्परेचर में हल्का सा और इंक्रीज नहीं करना चाह रहा, अराउंड इतना ही सही लगेगा। और टिंट थोड़ा सा और बढ़ा देते सो दैट थोड़ा सा एक शाम वाली लुक जो है आ जाए। एक्सपोजर आपके ऊपर, आपको एक्सपोजर कैसा चाहिए, राइट। कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा नहीं चाहिए अपने को। हाइलाइट्स थोड़ी सी कम करते हैं बिकॉज इवनिंग टाइम है तो इसमें इतनी हाइलाइट्स नहीं होती। शेडोज़ थोड़ी सी कमी करते क्योंकि इवनिंग टाइम में शेडोज़ ज़्यादा अच्छी होती हैं, राइट। वाइट्स बढ़ा बढ़ा देते हैं और ब्लैक्स हल्का सा कम कर देते हैं, राइट। सो इससे बेसिकली हम एक कॉन्ट्रास्ट बनाने की कोशिश कर रहे हैं ब्लैक एंड वाइट के बीच में। टेक्सचर इंक्रीज नहीं करेंगे, हल्का सा जहाँ पर आपको सही लगे वहाँ पर रख सकते हो। क्लैरिटी कम करते हैं, डी हेज, ये मैं आपको बता रहा था डी हेज, तो डी हेज आपको यहाँ मिल जाएगा। तो अगर आपके पास में वैसी इमेज है जो मैंने आपको पहले दिखाई तो आप यहाँ से डी हेज से कर सकते हो। तो इसमें अपने पास में अपने को डी हेज को इतना नहीं रखना है, तो थोड़ा सा रखते हैं। वाइब्रेंस थोड़ी सी बढ़ाएंगे और सैचुरेशन भी कम करते हैं थोड़ी सी। और कर्व्स के अंदर जाकर कोई ज़रूरत नहीं है अपने को कर्व्स को उतना करने की। कलर मिक्सर में चलते हैं और यहाँ पर आज अपन एक हल्का सा और इफेक्ट क्रिएट करके देखते हैं, जो मैंने लास्ट वाले कैमरा फिल्टर वाले के अंदर भी बताया था कि अगर आप जो इफेक्ट क्रिएट करना चाहो, लाइक आपको जो है सिंपली रेड एंड ऑरेंज को एज it is छोड़ दीजिएगा और बाकी सॉरी ऑरेंज एंड येलो को, बाकी सबको जो है कम कर दीजिए, तो आपके पास में कुछ इस टाइप का आ जाएगा। सिर्फ ऑरेंज रहने दीजिए, बाकी सब हटा दीजिए। तो आपके पास में कुछ इस ब्लैक मूडी अगर आपको अच्छी लग रही है तो आप ब्लैक मूडी डिज़ाइन यहाँ पे रख सकते हो, और मुझे अच्छी लग रही है तो मैं इसको यहाँ पे ब्लैक मूडी में छोड़ देते हैं। डायरेक्ट चलते हैं अब कैलिब्रेशन के अंदर, और कैलिब्रेशन के अंदर जाकर सीधा हु वगैरह सेट कर लेते हैं। ब्लैक मूडी डिज़ाइन में हल्का सा अपने पास में ये ब्राउनिश टिंट रहता है तो मैं इसका हु यहीं पे सेट करता हूँ। सेचुरेशन उतनी नहीं होती, ठीक है, बाकी सब में तो कोई करने की ज़रूरत नहीं है। देन क्लिक ओके, और आपके पास में एक इमेज जो है रेडी हो चुकी है, जिसके अंदर अपन ने अपना जो background है वो चेंज कर दिया। अब अगर अपन देखें, ये थी हमारी इमेज मेन, और ये हमारे पास में पूरा इसके अंदर ब्लेंड हो चुकी है। सो आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि किस टाइप से आप जो है किसी भी इमेज का background चेंज कर सकते हो और बहुत ईजिली कर सकते हो। और बस इतना याद रखना, इसकी लाइटिंग आपकी मैच होनी चाहिए, सैचुरेशन आपकी मैच होनी चाहिए और आपकी ब्राइटनेस मैच होनी चाहिए, कॉन्ट्रास्ट मैच होना चाहिए। अगर ये सब चीज़ें मैच हो रही है विच मीन्स आपकी जो इमेज है काफ़ी अच्छी जो है कॉम्पोजिशन में आ सकती है। सो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी, अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।